हेलो दोस्तों, नमस्कार, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand G K very easy tricks में। तो जैसा कि दोस्तों आपको पता है कि Ukpsc के द्वारा कल देर रात आप लोगों के आगामी एग्जाम हेतु Exam Calenderजारी कर दिया गया है, जिसमें दोस्तों आपके जितने भी एग्जाम्स हैं उन्हें दिसंबर 2023 तक की तिथि के लिए Exam कैलेंडर को जारी कर दिया है और उसमें सभी एग्ज़ाम्स के बारे में आपको बता दिया है कि कौन से एग्ज़ाम पेपर के फॉर्म कब आएँगे और कब उनका एग्ज़ाम पेपर होने वाला है। तो शुरुआत दोस्तों आपकी 18 दिसंबर से हो रही है पुलिस कांस्टेबल के एग्ज़ाम से, और लास्ट आपका जो पेपर होगा वो होगा अगले साल दिसंबर 2023 में वैयक्तिक सहायक का, ठीक है। और सभी का एग्ज़ाम शेड्यूल वहाँ पर दिया हुआ है। खासकर दोस्तों जो आपका बंदी रक्षक और एसआई वाला है, बंदी रक्षक और एसआई वाला जो है, इनका दोस्तों पहले आपका फिजिकल होना है। पटवारी का एग्जाम पेपर जनवरी में है दोस्तों, फॉरेस्ट गार्ड का एग्जाम पेपर भी जनवरी में है, और आपका, अ, जो, अ, अभी लेटेस्ट भर्ती आई हुई थी दोस्तों सहायक लेखाकार वाला जो एग्ज़ाम था, उसका भी आपका उसमें कुछ पद ऐड भी हो रखे हैं, करीबन करीब 233 नए पद भी दोस्तों उसमें ऐड हो रखे हैं। कुल मिला के 900 के आसपास के पदों में वह एग्जाम पेपर हो रहा है। वह दोस्तों आपका होगा फरवरी 2023 में, ठीक है। इसके बाद के एग्जाम पेपर की लिस्ट Ukpsc के द्वारा जारी कर दी गई है, जो कि आपके दिसंबर तक आयोजित होने हैं। लेकिन दोस्तों एग्जाम कैलेंडर में एक बात यह अच्छी है कि इसमें कनिष्ठ सहायक के नए पदों पर भर्तियां आ रही हैं और कनिष्ठ सहायक के 519 नए पद आ रहे हैं, जिसके लिए योग्यता आपका 12th पास रहेगी। तो ये एक अच्छी खबर है। और दूसरी खबर है वैयक्तिक सहायक के दोस्तों करीबन करीब 100 कुछ पदों पर वैकेंसी आने वाली है, एक सौ छिहत्तर पदों पर वैयक्तिक सहायक के पदों पर विज्ञप्ति आने वाली है। तो ये भी एक अच्छी खबर है। इसके लिए भी आपको 12th पास चाहिए होता है और इसमें स्टेनो आपको चाहिए होती है। तो एक अच्छा मौका है दोस्तों आप लोगों के पास में, आप लोग तैयारी करते रहें। आप लोगों ने जो भी फॉर्म पहले भरे हुए थे उनसे अब कोई भी मतलब नहीं है। अब दोस्तों आपके नए सिरे से फॉर्म आएँगे। अब कुछ अभ्यर्थियों के बार-बार दोस्तों कमेंट्स आ रहे थे, जो चार exam paper UK P S, UK triple S C के द्वारा रद्द किए गए थे, जिनका एग्जाम पेपर हो गया था, जिसमें वाहन चालक था, आईटीआई इंस्ट्रक्टर था, मत्स्य निरीक्षक था, इनके बारे में Ukpsc ने कैलेंडर क्यों नहीं दिया है? क्योंकि दोस्तों इनके बारे में ना अभी ये एग्जाम पेपर आपका कैसे होंगे ये अभी फाइनली फिक्स नहीं है। और यूके ट्रिपल एस ने एग्जाम पेपर कराए तो है, लेकिन यूके आयोग या सरकार इस एग्जाम पेपर को कैंसिल करेगी या नहीं करेगी, इसके ऊपर अभी विचार चल रहा है। क्योंकि ये एग्ज़ाम हाल ही में हुए थे, अगर इसमें इस प्रकार की कोई भी गतिविधियाँ नहीं पाई जाती हैं या संलिप्तता नहीं पाई जाती है तो हो सकता है पुराने एग्ज़ाम के आधार पर ही आपका रिजल्ट भी जारी हो जाए, वरना Ukpsc दोस्तों इन एग्जामिनेशन के फॉर्म को दोबारा नहीं भरवाएगा। इनके खाली एग्जामिनेशन होंगे, यानी कि इनके खाली एग्जाम होंगे। इस कारण भी इन चार एग्जामों की अभी डेट नहीं आई हुई है। तो ये आप लोगों के कमेंट्स आ रहे थे, ये भी मैंने आपको बता ही दिया है। कुछ अभ्यर्थियों के कमेंट आ रहे हैं दोस्तों आर ओ ए आर ओ को लेकर के, तो आर ओ ए आर ओ का Ukpsc ने यहाँ पर कोई भी जिक्र नहीं किया है। इस कैलेंडर में Ukpsc ने सिर्फ उन भर्तियों का जिक्र किया हुआ है, जो कि उन्हें यूके ट्रिपल एस सी से ट्रांसफ़र हुई है। यूके ट्रिपल एस सी से जो उन्हें ट्रांसफ़र हुई है और Ukpsc ने कैलेंडर एक बहुत लंबा कैलेंडर जारी कर दिया है। एक महीने में एक एग्जाम Ukpsc करवा रहा है, तो कहीं ना कहीं Ukpsc को ये सारे एग्जाम्स जल्द कराने के ऊपर थोड़ा सा विचार करना चाहिए, क्योंकि ये सभी फॉर्म्स ऐसे फॉर्म्स हैं जो कि एक से डेढ़ साल पहले भरे जा चुके हैं और अभ्यर्थी इतने दो साल तो उसके पेपर होने में लग जाएंगे, तो यार ऑटोमेटिकली से थोड़ा सा डिमोटिवेशन होता है। जैसे आप देख सकते हैं जो आपका जेई वाला एग्जाम पेपर है, जेई सिविल मैकेनिकल वाला, स्केलर वाला है, मानचित्रकार प्रारूपकार का है, लैब असिस्टेंट का है, तो ये एग्जाम पेपर आपका बहुत गन्या पर्यवेक्षक का है, तो बहुत पीछे कर दिए गए हैं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं इस पर भी विचार करना चाहिए आयोग को और सरकार को। तो थोड़ा सा हम न्यूज़ के बारे में बात करते हैं दोस्तों। समूह ग की बारह भर्तियों के लिए कैलेंडर जारी, दो हज़ार पाँच सौ सड़सठ पद भरे जाएंगे। उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष ने कहा एक साल में कराएंगे परीक्षा। और पूर्व में दोस्तों इन भर्तियों का कैलेंडर जारी हुआ था। पुलिस कांस्टेबल के पंद्रह सौ इक्कीस पद, जिसका विज्ञापन सात अक्टूबर को निकलेगा, एग्जाम अठारह दिसंबर को होगा। पटवारी लेखपाल के दोस्तों पाँच सौ चौवन पद, जिस पर चौदह अक्टूबर को विज्ञापन निकलेगा और आठ जनवरी को एग्जाम पेपर होगा। फॉरेस्ट गार्ड के आठ सौ चौरानवे पद, जिसमें इक्कीस अक्टूबर को विज्ञापन निकलेगा, बाईस जनवरी को एग्जाम पेपर होगा। और सहायक लेखाकार के आठ सौ इक्यानवे पद, जिसमें अट्ठाईस अक्टूबर दो हज़ार बाईस को विज्ञापन निकलेगा और बारह फरवरी दो हज़ार तेईस को इसकी परीक्षा होगी। और इसके बाद का Exam Calendar दोस्तों यहाँ पर दिया हुआ है कि किस भर्ती का विज्ञापन कब निकलेगा और कब इसकी परीक्षा होगी। कनिष्ठ सहायक के नए पद हैं दोस्तों पाँच सौ उन्नीस और वैयक्तिक सहायक के भी नए पद हैं एक सौ छिहत्तर, ठीक है। इसके अलावा सारे एग्जाम हुई है, जी वी सी, जेई सिविल बंदी रक्षक हो गया, एस आई हो गया, मानचित्रकार परोपकार का हो गया, लैब असिस्टेंट का हो गया, और ये इनकी क्या है दोस्तों एग्जाम डेट रहने वाली है, ठीक है। इसी के साथ दोस्तों अब महिला आरक्षण की वजह से भी Ukpsc की कुछ भर्तियां अटक गई हैं, जिसमें पी सी एस जे है और एई परीक्षा है, सहायक अभियोजन अधिकारी परीक्षा है, असिस्टेंट प्रोफेसर है, वन क्षेत्राधिकारी है, सहायक भूवैज्ञानिक परीक्षा है। यह आपका महिला आरक्षण की वजह से ये भर्तियां अभी अटकी हुई हैं, इनके मेंस आयोग आयोग को करवाने हैं, ठीक है। इसी के साथ साथ दोस्तों शासन को लौटाए उनतीस भर्तियों के अधियाचन। आरक्षण से संबंधित कतिपय विसंगतियों के निस्तारण के लिए आयोग से प्राप्त करीब उनतीस अधियाचनों को शासन को लौटा दिया है। शासन से संशोधित अधियाचन मिलने के बाद ही उनके लिए अलग से परीक्षा कैलेंडर करते हुए समानांतर परीक्षाएं करवाई जाएंगी, ठीक है। तो उनतीस भर्तियों के अधियाचन अभी लौटाए हैं, इनको दोबारा से जारी किया जाएगा, ठीक है। इसी के साथ साथ दोस्तों यहाँ पर आपका सोमवार को राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष डॉक्टर राकेश कुमार ने अधिकारियों के साथ परीक्षा कैलेंडर को लेकर बैठक ली। इसके बाद समूह ग की बारह और भर्तियों का कैलेंडर जारी कर दिया गया है। इससे पहले आयोग चार भर्तियों का कैलेंडर जारी कर चुका था। अध्यक्ष डॉक्टर राकेश कुमार ने कहा कि आयोग सभी परीक्षाएं इस साल दिसंबर से अगले साल दिसंबर के बीच में संपन्न करा लेगा। समूह ग से इतर आयोग के भर्ती कैलेंडर के हिसाब से तेईस परीक्षाओं में से आयोग अठारह परीक्षाएं करा चुका है।
बाकी चार परीक्षाएँ साल के अंत तक करा ली जाएंगी। पीसीएस मुख्य परीक्षा 12 से 15 नवंबर के बीच में होने जा रही है। तो पीसीएस मेंस की भी दोस्तों यहाँ पर डेट दी गई है। तो ये दोस्तों आपका ओवरऑल Exam Calendar है, आप इसके हिसाब से दोस्तों तैयारी करते रहें, क्योंकि अब आपके पास में समय कम बचा हुआ है, खासकर पुलिस कांस्टेबल के लिए, पटवारी लेखपाल के लिए और फॉरेस्ट गार्ड, जो कि ये तीन महत्वपूर्ण पद हैं, इनके लिए आपको बहुत कम समय दोस्तों बचा हुआ है। तो आप लोग अपनी तैयारियाँ करते रहे दोस्तों। हमारे यूट्यूब चैनल पर आपको उत्तराखंड और हिंदी के लिए बहुत अच्छा मटेरियल मिल जाता है, तो आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। इसी के साथ साथ दोस्तों आप प्ले स्टोर से हमारी application Uttarakhand Gk Very Easy Tricks को जरूर डाउनलोड कर लें। यहाँ से भी आपको दोस्तों बहुत सी चीज़ें मिलेंगी। प्रैक्टिस सेट्स अगर आपको देने हैं तो यहाँ से मिल जाएंगे। उत्तराखंड का दोस्तों टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज यहाँ पे चलती है हमारी, जो कि आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। हिंदी की टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज चलती है, जो कि आपके रिवीजन के लिए और आगामी एग्जाम्स के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। उत्तराखंड का डिटेल्स में कोर्स आपको दोस्तों यहाँ पे मिल जाता है, तो कहीं ना कहीं वो एप्लीकेशन में आप दोस्तों देख लीजिएगा। वहाँ पे फ्री टेस्ट भी बहुत सारे हैं, पच्चीस से तीस आपको फ्री टेस्ट मिल जाएंगे, तो वहाँ से भी आप उन्हें अटैम्प्ट कर सकते हैं और एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से अपनी तैयारियों को कर सकते हैं। ठीक है, इसी के साथ साथ दोस्तों देखिए, विधानसभा में बैकडोर वाले कर्मियों को हटाना शुरू किया गया और पचास कर्मचारियों को सेवा समाप्त करने के लिए पत्र जारी कर दिए हैं और धीरे धीरे दोस्तों यह सभी कर्मचारियों को यहाँ से निकाल दिया जाएगा और इन भर्तियों पर जो भी ये पद थे जो बैकडोर से भरे गए थे, उपयुक्तता के साथ में दोस्तों दोबारा से विज्ञापन निकाल के इन पर भर्ती परीक्षाएँ करवाई जाएंगी। इसी के साथ में दोस्तों यूके ट्रिपल एस सी मामले में जो याचिका दायर की थी भुवन कापड़ी जी ने अब अभी हमारा हाईकोर्ट में, तो उसके ऊपर अभी बारह को सुनवाई है। ठीक है, यही न्यूज़ है। और दोस्तों ये महत्वपूर्ण न्यूज़ है कि उत्तराखंड में पटवारी प्रणाली खत्म करने के लिए सुप्रीम कोर्ट में अर्जी दी गई है और मुख्य न्यायाधीश यू यू ललित की पीठ के समक्ष रखा गया है यह मामला और देहरादून के पत्रकार ने अर्जी दाखिल कर पटवारी प्रणाली पर आपत्ति जताई है। अभी आपको बताइए दोस्तों, उत्तराखंड में एक बहुत ही मतलब आप ये कह सकते हैं कि दिल दहलाने वाली घटना हुई है और उत्तराखंड देवभूमि में लगातार ऐसी घटनाएं कहीं ना कहीं हमारी देवभूमि को बदनाम कर रही है, शर्मसार कर रही हैं। और आपको पता ही है कि बीजेपी के नेताओं के जो भी हैं उनके मतलब रिलेटिव या उसका बेटा, नेताओं से संबंधित ये मामले हैं। तो इस मामले में दोस्तों आपको पता है कि अभी इस पर जांच चल रही है और पटवारी के समक्ष जो वो क्षेत्र आता था, पहले पटवारी के समक्ष वहाँ पर मुकदमा दर्ज कराया गया था, लेकिन पटवारी ने मुकदमा दर्ज नहीं किया था। फिर वो मुकदमा तीन से चार दिन बाद पुलिस को ट्रांसफ़र हुआ था और इसी बीच दोस्तों यह जनहित याचिका दायर की गई है सुप्रीम कोर्ट में, जिसमें दोस्तों पटवारी के पदों को समाप्त करने के बारे में कहा गया है। और हालांकि आपको पता है दोस्तों कि हाईकोर्ट के द्वारा पहले ही निर्देश दिए जा चुके हैं कि पटवारी जो राजस्व पुलिस व्यवस्था का कार्य करता है, इसको हटाकर परमानेंट पुलिस व्यवस्था को जारी किया जाए। तो आप देखते हैं दोस्तों इस पर क्या भी फैसला आएगा, लेकिन फिलहाल यहाँ पर वही है कि अर्जी में दावा किया गया है कि मृतक अंकिता के पिता ने अपनी शिकायत दर्ज कराने के लिए पुलिस के पास गए थे, लेकिन पुलिस ने उन्हें पटवारी के पास भेज दिया, शिकायत की पुष्टि के लिए भेज दिया। परिजन शिकायत दर्ज कराने को लेकर पुलिस और पटवारी के बीच में ही दौड़ते रहे। जब शिकायत ही दर्ज नहीं हुई तो जांच कैसे प्रारंभ होती। अर्जी में कहा गया है कि उत्तराखंड में ब्रिटिश राज के समय चली आ रही राजस्व पुलिस व्यवस्था है। कानूनगो, लेखपाल व पटवारी जैसे राजस्व अधिकारियों को अपराध दर्ज करने और जांच करने के लिए पुलिस अधिकारियों की शक्ति और कार्य दिया गया है। गौरतलब है कि उत्तराखंड हाईकोर्ट ने पूर्व में राज्य सरकार को यह आदेश दिया था कि छः माह में पटवारी प्रणाली को समाप्त करे और अपराधों की रोकथाम का काम पुलिस को दे दे। इसके खिलाफ राज्य सरकार सुप्रीम कोर्ट आई थी, तब से यह मामला सुनवाई पर नहीं आया है। और दोस्तों ये बहुत बड़ा एक सवाल है, क्योंकि अगर पटवारी की प्रणाली को ख़त्म करने का आदेश सुप्रीम कोर्ट दे देता है तो फिर आप ये मान सकते हैं दोस्तों कि आपके जो ये पटवारी के पद है ना, यह भी कहीं ख़त्म ना हो जाएं, ठीक है। तो देखते हैं इस मामले में आगे क्या चलेगा, ये भी एक सोचने वाली आप दोस्तों ये बात है कि सोमवार को यह मामला मुख्य न्यायाधीश यू ललित के पीठ के समक्ष तत्काल सुनवाई के लिए मेंशन किया गया, जिस पर मुख्य न्यायाधीश ने कहा कि मंगलवार को इस मामले की सुनवाई की जाएगी। यह अर्जी देहरादून के एक पत्रकार ने दाखिल की है। उन्होंने कहा कि पूरे कांड के लिए पटवारी प्रणाली जिम्मेदार है, क्योंकि इसके जरिए शिकायतें दर्ज होने और उस पर कार्रवाई होने में काफ़ी समय लग जाता है। अर्जी में जो भी है ये चीज़ें बताई गई हैं दोस्तों। तो देखिए इस पर आगे देखते हैं कि क्या होगा कि जो पटवारी है वह आपराधिक मामलों की भी प्रारंभिक जांच करते हैं। अगर सुप्रीम कोर्ट अपने ऑर्डर को दोस्तों हाई कोर्ट के ही ऑर्डर को सस्टेन करता है, जहां तक संभावनाएं हैं यह होगा, यही होगा दोस्तों। अब कि पटवारी में जो पटवारी को राजस्व पुलिस व्यवस्था का काम दिया गया था, उसे पुलिस व्यवस्था का काम हटा के खाली उससे राजस्व का काम करवाया जाएगा। अगर ऐसा होता है तो कहीं ना कहीं आपके पदों पर प्रभाव भी पड़ सकता है। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों अपकमिंग हैं, देखने वाली रहेंगी। तो फिलहाल दोस्तों मैं आपसे यही कहूँगा कि आप लोग तैयारियाँ करते रहें। आप लोग का Exam Calendar आपके सामने है और इस कैलेंडर के हिसाब से इसका प्रिंट आउट आप निकाल के दीवार पर चिपका दो और अच्छे से मेहनत करो, तैयारी करो, अपना शेड्यूल बनाओ, अपना दोस्तों एक टाइम फिक्स करो पढ़ने का, आठ से दस घंटा पढ़ो, बुक अच्छे अच्छे बुक्स मटेरियल्स पढ़ो, यूट्यूब में कई सारा कंटेंट है उसको पढ़ो, आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रहने वाला है। तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों। Thank you, thanks for watching video, see you next time, धन्यवाद।